Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily Current Affairs की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 5 मार्च 2022 से related most important current affairs. दोस्तों, इस लेक्चर को आप एंड तक सुनिएगा। एंड में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसी लेक्चर से रिलेटेड, तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों, ये जो Current Affairs की सीरीज है ये सुबह छह बजे आपको उपलब्ध हो जाती है, तो आप इससे जुड़े रहने के लिए Studykar को सब्सक्राइब करें या फॉलो कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगी। दोस्तों, अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे जितने भी social media प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2022 में व्यक्तिगत वर्ग में सिल्वर मेडल जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन बन गई हैं? आंसर होगा इसका पूजा जातियान। दोस्तों, पूजा जातियान ने पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2022 में सिल्वर मेडल जीता है और वो ऐसा करने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं। दोस्तों, ये जो चैंपियनशिप है ये यूएई में आयोजित की गई थी और यूएई के दुबई में आयोजित की गई थी। ठीक है, इसका फाइनल 27 फरवरी 2022 को आयोजित हुआ था और फाइनल मुकाबले में पूजा जातियान को इटली की पेट्रिली विसेंजा ने हराया था। तो पेट्रिली विसेंजा ने गोल्ड मेडल और पूजा जातियान ने सिल्वर मेडल जीता था। भारत ने इससे पहले दो विश्व चैंपियनशिप में भाग लिया था, जिसमें बीजिंग ओलंपिक 2017 में और डैनवॉस 2019 में भारत ने भाग लिया था। दोस्तों, अगला प्रश्न डिस्कस करने से पहले यूएई के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड अरब अमीरात। कैपिटल क्या है यूनाइटेड अरब अमीरात की? अबू धाबी है। और प्रेसिडेंट या खलीफा कौन है? तो नाम है उनका खलीफा बिन जायद अल नाहयान। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर या वाइस प्रेसिडेंट कौन है? तो उनका नाम है मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम। यूएई के पड़ोसी देश कौन कौन से हैं? तो दोस्तों ओमान है और सऊदी अरेबिया है और इसके उत्तर में अरेबियन गल्फ है। अगला प्रश्न है, शून्य भेदभाव दिवस या जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 1 मार्च को। दोस्तों, हर साल 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। ठीक है, जो ये दिवस है ये दिवस क्यों मनाया जाता है थोड़ा सा आप इसको समझिएगा। दोस्तों, महिलाओं और लड़कियों के साथ होने वाले भेदभाव को कम करने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। यह हर साल कब मनाया जाता है? 1 मार्च को मनाया जाता है और इसकी शुरुआत हुई थी कब? 2014 से। 2022 की थीम क्या है? 2022 की थीम है नुकसान पहुंचाने वाले कानूनों को हटाएं, सशक्त बनाने वाले कानून बनाएं। दोस्तों, ये जो शून्य भेदभाव दिवस है ये किसके द्वारा मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है संयुक्त राष्ट्र एड्स कार्यक्रम के द्वारा। ठीक है, अब हम मार्च माह के कुछ इंपॉर्टेंट डे डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। तो शून्य भेदभाव दिवस एक मार्च को, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस ये भी एक मार्च को, विश्व श्रवण दिवस यानी वर्ल्ड हियरिंग डे कब मनाया जाता है? तीन मार्च को। राष्ट्रीय रक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तीन मार्च को। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तीन मार्च को। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस ये कब मनाया जाता है? चार मार्च को। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस ये मनाया जाता है आठ मार्च को। सबसे इंपॉर्टेंट डे यही होगा कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है हर साल आठ मार्च को। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को। विश्व मौसम विज्ञान दिवस तेईस मार्च को और विश्व टीबी दिवस ये मनाया जाता है चौबीस मार्च को। अगला प्रश्न है, ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स की रिपोर्ट के अनुसार यूट्यूब से वीडियो के जरिए देश को कितने करोड़ रुपए की कमाई कराई है? ठीक है दोस्तों, यानी यूट्यूब के जरिए भारत को कितने करोड़ रुपए की कमाई हुई है? तो इसका आंसर होगा अड़सठ सौ करोड़ रुपए की। ठीक है दोस्तों, तो ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स ने एक रिपोर्ट को जारी किया है और कहा है कि यूट्यूब क्रिएटर्स यानी यूट्यूब पर वीडियो बनाने वाले ने वीडियो बना बना करके 2020 में भारतीय अर्थव्यवस्था में अड़सठ सौ करोड़ रुपए का योगदान दिया है। खास बात यह है कि यूट्यूबर्स ने छह लाख तिरासी हजार नौ सौ फुल टाइम नौकरियों के बराबर भी जीडीपी को मजबूत किया है। ठीक है, यानी जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने भारतीय जीडीपी को मजबूती प्रदान की है। ठीक है दोस्तों, ये रिपोर्ट किसने जारी की है? ये जारी की है ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी या पाक खाड़ी में डुगोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना करने का निर्णय लिया है? आंसर होगा इसका तमिलनाडु, यानी तमिलनाडु डुगोंग का संरक्षण करेगा और इसके लिए एक संरक्षण रिजर्व की स्थापना करेगा। ठीक है दोस्तों, तो हाल ही में तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने मन्नार की खाड़ी, पाक खाड़ी में डुगोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना करने का निर्णय लिया है। पाक खाड़ी में 500 किलोमीटर के क्षेत्र में समुद्री संरक्षण रिजर्व स्थापित किया जाएगा, यानी जो 500 किलोमीटर का जो क्षेत्र होगा वहां पर डुगोंग के संरक्षण के लिए एक रिजर्व बनाया जाएगा। दोस्तों याद रखिएगा, डुगोंग को हम समुद्री गाय के नाम से जानते हैं, यानी डुगोंग एक समुद्री जीव है जिसे हम समुद्री गाय भी बोलते हैं और ये मैमल्स है यानी स्तनपायी है। और दोस्तों डुगोंग समुद्री घास को खाने वाला जीव है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर करिएगा। बात आई है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु के बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है दोस्तों? याद रखना है एम के स्टालिन है। और यहाँ के गवर्नर कौन है? आर एन रवि हैं। क्या नाम है दोस्तों? R N Ravi.
तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई है। और तमिलनाडु के पड़ोसी राज्यों की बात करें तो वो कौन कौन से हैं, ध्यान से सुनते जाइएगा आप। तमिलनाडु के पड़ोसी राज्यों में केरला और दूसरा है कर्नाटका, तीसरा है आंध्र प्रदेश। तो ये सभी राज्य जो हैं वो कर्नाटक की सीमा को छूते हैं, ठीक है। और जो तमिलनाडु का तट है और श्रीलंका का जो तट है उसके बीच में पाक की खाड़ी है या पाक खाड़ी है, ठीक है। और दोस्तों तमिलनाडु के तट पर ही मन्नार की खाड़ी भी है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट डाउन करिएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय बैंक ने प्रतिबंधित रूस की संस्थाओं को बैंकिंग माध्यमों के जरिए भुगतान पर रोक लगा दी है? तो इसका आंसर होगा एसबीआई, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने रूस की उन संस्थाओं का भुगतान पर रोक लगाई है जिनको बैन किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो भारतीय स्टेट बैंक ने रूस के यूक्रेन के हमले को लेकर पश्चिमी देशों के द्वारा जो प्रतिबंध लगाया गया है, यानी जिन संस्थाओं पर प्रतिबंध लगाया गया है रूस की, उनके लिए लेन देन बंद कर दिया है। और अगर हम मीडिया रिपोर्ट्स की बात करें तो इस संबंध में एसबीआई ने एक अधिसूचना भी जारी की है, यानी एक नोटिफिकेशन भी जारी किया है। रूस भारत के बड़े व्यापार साझेदारों में से एक है। चलिए फ्रेंड्स, इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। हुआ क्या है कि रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है और इसके जवाब में जो पश्चिमी देश हैं, यानी यूरोप के जो देश हैं, और इसमें अमेरिका भी है दोस्तों, तो उसने रूस की कुछ संस्थाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो जिन संस्थाओं पर प्रतिबंध लगा लगाया गया है उनके लिए एसबीआई ने भुगतान करने से मना कर दिया है। ठीक है दोस्तों, अब आप बात को समझ गए होंगे। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं। पश्चिमी वायु कमान के प्रमुख के रूप में किसने पदभार संभाला है? ठीक है दोस्तों, यानी जो वायुसेना की पश्चिमी कमान है उसका प्रमुख का पद किससे दिया गया है? तो इसका आंसर होगा श्री कुमार प्रभाकरन ने। ठीक है दोस्तों, यानी श्री कुमार प्रभाकरन जो है पश्चिमी वायुसेना के कमान के प्रमुख बन गए हैं। ठीक है, एयर मार्शल श्री कुमार प्रभाकरन ने पश्चिमी वायु कमान के air officer commanding in chief के रूप में पदभार ग्रहण किया है। अक्टूबर 2005 में उन्हें वायुसेना पदक मिला और 2022 में उन्हें अति विशिष्ट सेवा पदक दिया गया। बात आई है दोस्तों एयरफोर्स की, तो इसका फाउंडेशन या इसको फाउंड कब किया गया था? 26 जनवरी 1950 को, यानी स्वतंत्रता के बाद 26 जनवरी 1950 को इसको फाउंड किया गया था। वर्तमान में chief of the air staff कौन है? उनका नाम है विवेक राम चौधरी। लेक्चर अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली में आरोग्य वनम का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों राष्ट्रपति भवन है, कौन उद्घाटन करेंगे? तो इसका आंसर होगा रामनाथ कोविंद, यानी महामहिम रामनाथ कोविंद जी ने राष्ट्रपति भवन में आरोग्य वनम का उद्घाटन किया है।
ठीक है दोस्तों, तो इसका उद्देश्य है आयुर्वेदिक पौधों के महत्व को मानव शरीर पर उनके प्रभावों का प्रचार करना और आरोग्य वनम अब जनता के लिए भी खुला रहेगा। इससे लगभग 215 जड़ी बूटियां और पौधे शामिल किए गए हैं, यानी इसमें कितने पौधे शामिल किए गए हैं, कितनी जड़ी बूटियों के, तो 215 जड़ी बूटियों के पौधे इसमें शामिल किए गए हैं और ये 6.6 एकड़ में फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा। एलआईसी म्यूचुअल फंड के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका आंसर है टी एस रामकृष्णन। ठीक है दोस्तों, तो इन्होंने स्थान किसका लिया है? तो इन्होंने स्थान लिया है दिनेश पांगटे का। और एलआईसी म्यूचुअल फंड भारत में संचालित सबसे पुराने और अग्रणी म्यूचुअल फंडों में से एक है। तो दोस्तों, आपको याद रखना है कि जो एलआईसी म्यूचुअल फंड है उसके एमडी और सीईओ कौन बनाए गए हैं? टी एस रामकृष्णन। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज के Current Affairs के क्वेश्चन। अब हम आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हैं, उनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है, तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? दूसरा क्वेश्चन है, वायुसेना के प्रमुख कौन है? तीसरा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इन तीनों प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों, आप Raja Gupta को अनअकैडमी पर फॉलो कर लें। अगर आप कोई भी फ्री क्लास भी ज्वाइन करते हैं तो उसके लिए एक कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। और अगर आप कोई सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन। Khabri पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाते हैं दोस्तों, तो आप Khabri पर भी आप हमें फॉलो कर लें। अगर ये लेक्चर पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों को शेयर कर दें सभी प्लेटफॉर्म पर, जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। हमारे जितने भी social media प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप फॉलो कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।